Hello friends, welcome to my YouTube channel Get 100। आज हम अपना कवर करेंगे foreign exchange rate का पार्ट 2। Let's start. Part 1 में हमने कवर किया था supply of foreign exchange, demand of foreign exchange और foreign exchange rate की डेफिनेशंस। आज हम कवर करेंगे system of foreign exchange rate. System of foreign exchange rate में मतलब कि रेट कौन डिटरमाइन करता है, इसका रेट क्या होता है, कैसे जो है कि हमने बोला कि हमने अज्यूम किया था 60 रुपीज़ इक्वल टू $1, ये जो भी अभी चल रहा है मार्केट में कैसे है, कौन इसको बनाता है, ये सारी चीज़ें कैसे बनती हैं। ओके, तो फॉरेन एक्सचेंज हमने कर लिया था। फॉरेन एक्सचेंज क्या होता है? It refers to all currencies. इसका मतलब है सारी currencies other than the domestic currency. Domestic currency यानी हमारी खुद की कंट्री को छोड़ के जितनी भी करेंसीज हैं वो सारी हमारे लिए फॉरेन एक्सचेंज होगी। जैसे US dollar, British dollar, Kuwaiti dinar are foreign exchange for us Indians के लिए, ठीक है। उसके बाद है foreign exchange rate. रेट क्या था? At which rate at which one currency exchange for other, जिसके बदले एक करेंसी को हम एक्सचेंज कर सकते हैं, ठीक है। जैसे एग्जाम्पल ₹1 इक्वल टू $1/70। क्यों? क्योंकि हमने क्या किया था कि 1 इक्वल टू हमने क्या लिया था, $1 के इक्वल 60 रुपीज़ लिए थे, तो 1 रुपीज़ के इक्वल कितने हो गए, 1/70। इस तरीके से इसमें मैंने कितना लिया है, $1 की वैल्यू मैंने अज्यूम की है इस यहाँ पर 70 रुपीज़, ठीक है। तो चलो अब सिस्टम करते हैं। ये एक थोड़ा सा समरी थी, अब वो करते हैं सिस्टम। सिस्टम कितने हैं इसमें? Foreign exchange rate में हमारे पास एक्सचेंज रेट के लिए दो सिस्टम है। एक है फिक्स्ड एक्सचेंज रेट सिस्टम, एक है flexible exchange rate system. Fixed और फ्लेक्सिबल दोनों के कुछ कंपोनेंट्स, कुछ पार्ट्स हैं। ये है मेरे पास first part, fixed exchange rate system. Fixed exchange rate system में क्या होता है, फिक्स्ड करती है इसमें कौन रेट को फिक्स करता है? गवर्नमेंट। ये किसके थ्रू फिक्स किया जाता है? गवर्नमेंट के थ्रू इसमें रेट को फिक्स किया जाता है। इसके दो वेरिएंट्स होते हैं। पहला वेरिएंट होता है गोल्ड स्टैंडर्ड। गोल्ड स्टैंडर्ड कब चलता था? Prior to 1920s। 1920 से पहले ही यूज़ किया जाता था। कैसे कि क्या अज्यूम कर लिया जाता था कि जैसे गोल्ड की कुछ यूनिट ले ली, एक नॉर्मल गोल्ड की यूनिट ली, ठीक है। उसमें बोला कि जैसे यूके है, यूके के जो पाउंड है, यूके में जो पाउंड है उसकी वैल्यू कितनी होगी, 4 ग्राम ऑफ गोल्ड के इक्वल होगी। <coughs> कितनी होगी? 4 ग्राम ऑफ गोल्ड के इक्वल होगी, ठीक है। उसके बाद सिमिलरली यूएस डॉलर ले लिया, यूएस डॉलर की वैल्यू कितनी ले ली, <coughs> सॉरी, यूएस डॉलर की वैल्यू कितनी ले ली, 2 ग्राम ऑफ गोल्ड के इक्वल ले ली, ठीक है। इस तरीके से दोनों की वैल्यू किसने फिक्स कर दी, फिक्स्ड एक्सचेंज रेट ने, गोल्ड के थ्रू, कि तुम्हारी 4 ग्राम गोल्ड के इक्वल है, हमारे 2 ग्राम के गोल्ड के इक्वल है। तो इस तरीके से ये लग दिया, इसका रेशो बना दिया 1:2, क्योंकि यूके का क्या है 2 और यूएस मतलब 4:2 हुआ, वैसे वो कट के 1:2, ठीक है। यूके कितना हो गया 2, यूएस के जितने भी डॉलर होंगे वो यूके के डॉलर से हाफ प्राइस पे माने जाएंगे, इस तरीके से, ठीक है। ये था हमारा fixed exchange rate system, okay. उसके बाद है adjustable peg system. Adjustable peg system में क्या है कि ये क्या करता है, इसमें कुछ थोड़ा सा एडजस्टमेंट्स को अलाउड किया जाता है, कि थोड़ी एडजस्टमेंट्स अलाउड होती है इसके अंदर। जैसे थोड़ी बहुत प्राइस बना, वो प्राइस डिटरमाइन कर दिया, उसके बाद जो उसके अंदर एडजस्टमेंट होंगी वो कौन कर सकता है, वो उसके अंदर वो एडजस्टमेंट जो है वो सिर्फ आईएमएफ कर सकता है, यानी कि इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड। इसलिए हम इसका नाम बोला गया है एडजस्टेबल पैग सिस्टम। हालांकि इसमें भी गोल्ड का ही स्टैंडर्ड यूनिट्स थे, लेकिन उसके अंदर थोड़े एडजस्टमेंट्स थे, इसके अंदर एडजस्टमेंट नहीं थी। इसमें नो एडजस्टमेंट अलाउड, इसमें थी। और वो एडजस्टमेंट कौन कर सकता था, सिर्फ IMF, international monetary fund. Exchange rate, flexible exchange rate का मतलब आपको पता है, जो फ्लेक्सिबल का मतलब जो इजीली चेंज करा जा सके, फिक्स ना हो, कुछ चेंज कर सकते हैं, ठीक है। इन 1977 क्या था कि रेट को कौन डिटरमाइन करता था, कौन इस रेट को बनाता था, सप्लाई एंड डिमांड फोर्सेस, यानी मार्केट में जितनी भी सप्लाई होगी, डिमांड होगी, उसके अकॉर्डिंग उसका रेट चेंज किया जाएगा, ठीक है। ये होता है flexible exchange rate. Exchange rate at which foreign currency की जो सप्लाई है, पार रेट ऑफ एक्सचेंज और इक्विलिब्रियम रेट ऑफ एक्सचेंज। कैसे, जैसे मैं बोलूँ कि ये आपने देखा होगा कि सप्लाई का पॉजिटिव होता है कर्व और ये नेगेटिव होता है। अब जहाँ का कहीं पर भी ये दोनों इक्विलिब्रियम पर आ जाएंगे, वही इसका रेट डिटरमाइन हो जाएगा, मतलब वही इसका रेट कर दिया जाएगा कि हाँ ये इसका रेट है, यहाँ ही फिक्स कर देंगे, ठीक है। उसके बाद फिर से मान लो सपोज़ करो कि इसकी डिमांड बढ़ गई, ठीक है, तो क्या करा कि अब इसका रेट फिर से चेंज हो गया, बढ़ गया रेट। इस तरीके से इसकी चीज़ें होती हैं, ठीक है। ये था हमारा फ्लेक्सिबल एक्सचेंज रेट। अब इसके अंदर ना कुछ वो हैं, इसके ग्राफ्स हैं इक्विलिब्रियम, वो हम थर्ड पार्ट में करेंगे। इसके अंदर ना कुछ और भी वैल्यू होती है, जैसे कि जो exchange rate at which demand for foreign currency is equal to supply, तो हम इसलिए इसको पार रेट ऑफ एक्सचेंज और इक्विलिब्रियम रेट ऑफ एक्सचेंज, ये दोनों इसके क्या हैं, इसको हम अदर नेम से भी बोल सकते हैं, इसके दोनों क्या हैं, अदर नेम हैं, ठीक है। उसके बाद है इसको डिमांड फोर्सेस, इसको फ्री एक्सचेंज रेट भी बोला जाता है। फ्री एक्सचेंज रेट क्यों? क्योंकि इसके अंदर इंटरवेंशन नहीं होता किसका, No government intervention, government का कोई इंटरवेंशन नहीं होता है इसके अंदर, इसलिए हम इसको फ्री एक्सचेंज रेट बोलते हैं, नो गवर्नमेंट इंटरवेंशन। ठीक है, चलो आगे करते हैं। इसके बाद आता है हमारा foreign exchange market. आपने बहुत बार सुना होगा foreign exchange market, लेकिन आपने कभी देखी है foreign exchange market? मतलब अगर आप कभी मार्केट गए हो तो वहाँ पे आपने देखा हो कि ये फॉरेन एक्सचेंज की मार्केट है, चलो देखते हैं इसमें क्या मिलता है, ऐसा तो कुछ नहीं होता। ठीक है, foreign exchange market आपने नहीं देखी। ठीक है, तो इसमें क्या होता है कि जो फॉरेन करेंसीज होता है, foreign currencies, foreign exchange market में फॉरेन करेंसीज को ख़रीदा और बेचा जाता है, बाय एंड सेल किया जाता है। It does not have any specific location, इसकी कोई स्पेसिफिक लोकेशन नहीं होती। जैसे मैं ये नहीं बोल सकती कि ये मुझे सदर बाज़ार में मिलेगी, ठीक है, लाजपत नगर में मिलेगी, इस तरीके से इसकी कोई स्पेसिफिक लोकेशन नहीं होती। इसको हम कहाँ डील कर सकते हैं? इंटरनेट पे हम इसके साथ डील कर सकते हैं। एग्जाम्पल जैसे BSE, Bombay stock exchange, इस तरीके से बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज, NSE भी आ चुका है, नेशनल स्टॉक एक्सचेंज, लेकिन ये वाला जो है उससे पहले से है। ठीक, BSE and NSE, ये इस तरह के एग्जाम्पल्स है foreign exchange market के। इसके कुछ फंक्शंस हैं, वो बच्चे वो करता है। अब ये है हमारा foreign exchange market के कुछ टाइप्स होते हैं, कितने तरह की होती है। पहली होती है स्पॉट मार्केट, दूसरी होती है फॉरवर्ड मार्केट। स्पॉट मार्केट कैसे होती है? वो वाली मार्केट जिसके अंदर receipts and payments are made immediate, मतलब रिसिप्ट्स आपको जो भी मिलना है वो, और आपको जो भी पेमेंट करनी है वो जल्दी की जल्दी इमीडिएटली काम फट से होगा, जल्दी से हो जाता है। डे टू डे ट्रांजैक्शंस होती हैं इसके अंदर, ठीक है। लेकिन फॉरवर्ड मार्केट में क्या होता है कि ये डील किस पे करता है? आज के रेट पे। जैसे मैंने ख़रीदा आज के रेट पे, ये डील मैंने आज के रेट पे कर ली, लेकिन मैं उसको ख़रीद के अपने पास रख लूँगी और इसकी सेलिंग मैं कब कर सकती हूँ? फ्यूचर डेट पे। जैसे मैंने चेक किया कि हाँ अब इसकी वैल्यू इंक्रीज़ हो गई तो मैं इसको तब बेच सकती हूँ, ठीक है। और अगर वो नहीं बढ़ी उसकी वैल्यू तो वो भी मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी और किसी का उसमें कोई नुकसान नहीं होगा। फॉरवर्ड मार्केट को हम फ्यूचर मार्केट के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। तो स्पॉट मार्केट और फॉरवर्ड मार्केट में आपको डिफरेंस पता चल गया। स्पॉट मतलब ऑन the spot के नाम से आप जान सकते हो, अभी ख़रीदो आज के आज, अभी के अभी नहीं, आज के आज आपको बेचनी है। 3 या 4 बजे तक का टाइम, 3:30 बजे तक का टाइम होता है, आपको बेचनी है। सैटरडे संडे को आप नहीं, संडे को ये ओपन नहीं होती, इस तरीके से, ठीक है। ये हैं आपके फंक्शंस किसके? फॉरेन एक्सचेंज मार्केट के, मतलब वही Bombay stock exchange, national stock exchange. अच्छा, आप सब लोग फ़ोन यूज़ करते हो, आपने देखा होगा कि ये वाला ऐप आया है, इस ऐप के ऊपर आप अपने शेयर्स खरीदी और झट से पैसे मिली, लेकिन नीचे आपको एक वो भी आती होगी नोटिफिकेशंस कि इसमें आपका अगर नुकसान होता है तो उसके आप खुद से ज़िम्मेदार हो, इस तरीके से, ठीक है। वो सब फॉरेन एक्सचेंज मतलब शेयर्स से रिलेटेड होता है वैसे वो तो, लेकिन मैं आपको फॉरेन एक्सचेंज से रिलेटेड बता रही हूँ, ठीक है।
तो क्या होता है ट्रांसफ़र फंक्शन में क्या होता है, जैसे मैं बोलूँ कि ट्रांसफ़र ऑफ परचेजिंग पावर, पहले वाला इसका फंक्शन क्या है कि ट्रांसफ़र ऑफ परचेजिंग पावर। जैसे कि अगर मैंने foreign exchange market से कुछ करेंसीज ख़रीद ली तो उससे क्या होगा, अगर मैंने उससे वो ख़रीद ली तो मेरे पास परचेजिंग पावर मैंने अपनी ट्रांसफ़र कर दी। किसको ट्रांसफ़र कर दी, अगर मैंने इंडिया की, मतलब इंडिया के पैसे दिए हैं, ऑब्वियसली बात, अगर इंडिया के पैसे दिए हैं तो क्या हुआ उससे कि उसके पास जिसको मैंने दी है उसने, मैंने उसको अपनी इंडिया में वो कुछ भी ख़रीद सकता, उसकी परचेजिंग पावर दे दी। और अगर मैंने उससे दूसरी करंट कंट्री की करेंसी ली है तो मुझे उस करंट कंट्री में जाके, जैसे मैं बोलूँ कि मैंने रुपीज़ एक्सचेंज किए हैं यूएस के बदले में, मतलब डॉलर के बदले में, सॉरी, ठीक है, तो मैंने जिसको रुपीज़ दिए हैं वो इंडिया में कुछ भी ख़रीद सकता है, और मैंने जिससे डॉलर लिए हैं अब मैं यूएस में जाके कुछ भी ख़रीद सकती हूँ, ठीक है, मतलब कुछ भी, मतलब जितने पैसे हैं उतने पैसों में, ठीक है। उसके बाद है दूसरा point credit function. Credit function में क्या है, क्रेडिट फंक्शन जो है वो है प्रोविज़न ऑफ क्रेडिट, यानी कि अगर मेरे पास करेंसी है तो मैं इसको एक तरीके से ये उधार में भी चला सकती हूँ। कैसे, जैसे मैं foreign exchange market में प्रोविज़न ऑफ क्रेडिट की भी फैसिलिटी होती है, बिल्स ऑफ एक्सचेंज जैसे बोला जाता है, जिसका मैच्योरिटी पीरियड 3 मंथ्स का होता है, ओके। इसके बाद है थर्ड पॉइंट जो कि है हैजिंग फंक्शन। हैजिंग फंक्शन में क्या है, प्रोटेक्शन अगेंस्ट रिस्क। हमें जो है रिस्क के अगेंस्ट प्रोटेक्शन मिल जाती है। कैसे, जैसे मैं बोलूँ कि ये ए है और ये बी है, इसको ध्यान मत देना, ये ए है ये बी है, इसमें क्या है, ये इंडिया है और ये यूएसए है, ठीक है। इंडिया ने क्या किया कि $100,000 की इन्वेस्टमेंट की कहाँ, यूएसए में इन्वेस्टमेंट की, ठीक है। और उसने सिर्फ अभी डील की है, मतलब पेमेंट नहीं की, सिर्फ डील की है अभी, पर पेमेंट अभी नहीं की, ठीक है। थोड़े दिन के बाद क्या हुआ, 30 डेज़ के बाद क्या हुआ कि जो इसने अभी डील कर दी, ये डील फाइनल हो चुकी है। अब क्या हुआ कि वैल्यू की जो यूएसए की करेंसी थी इसकी वैल्यू और भी ज़्यादा बढ़ गई, यानी कि अब उसको 1,000 देने के, $1 लाख क्या कहते हैं, सॉरी $1 लाख देने के बजाय इसकी वैल्यू अब इसकी कितनी हो गई, 1,50,000, 25 ले लेते हैं, 1,25,000 इसकी वैल्यू बढ़ गई। अब हम सोच, आप लोग सोच रहे होगे कि अब 1,25,000 देने होंगे, नहीं। अब क्या हुआ कि डील फाइनल हो चुकी थी, वैल्यू बढ़े या कम हो हमें उससे मतलब नहीं है, हम इतने ही देंगे, ठीक है, तो अब क्या हुआ, अब ये 1,25,000 फिर भी नहीं देने, अभी भी उसको कितने देने हैं, 1 लाख। ठीक है, ये था हमारा हैजिंग फंक्शन। क्या करता है ये, हमें रिस्क से बचाता है, प्रिवेंशन अगेंस्ट रिस्क। ठीक है, ये हमारा हुआ इसके फंक्शंस कंप्लीट। नोट्स चाहिए तो फिर से मैं बोल रही हूँ, @economics here पर जा कर के मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं। ठीक है, और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you. अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को like, share, comment and subscribe ज़रूर करें। Thank you so much.